Hello everyone, welcome to my channel. So friends, आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगी ये Dori Waist Umbrella Kurti जिसको हमने अम्ब्रेला प्लाजो के साथ बनाया है। सो गाइज़, इस तरह की ऑल ओवर dress आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और अगर आप frock सूट बनाना चाहते हैं तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। डेली यूज़ के लिए भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और अगर आप अच्छा फैब्रिक यानी डिज़ाइनर फैब्रिक के साथ बनाएंगे तो ये dress आपकी पार्टी वेयर भी बन जाएगी। सो गाइज़, ये फुल dress हमने कितने फैब्रिक में बनाया है, इस dress का मेजरमेंट क्या है और कितने मेजरमेंट के लिए कितना फैब्रिक लेना होगा वो आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ मेरी kurti का मेजरमेंट देख सकते हैं। तो मैं इस मेजरमेंट से kurti रेडी कर रही हूँ। आपका जो भी मेजरमेंट है आपको इसी तरह से अपना मेजरमेंट लिखना होगा। इसके बाद देखते हैं हमने जो फैब्रिक लिया है वो कितना लेना है। तो कम से कम हम इसको बनाने के लिए ढाई मीटर प्रिंटेड रियॉन फैब्रिक ले रहे हैं। अगर कपड़े का अरज 40 से 44 इंच है तो ढाई मीटर की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन कपड़े का अरज 55 से 60 इंच होगा तो 2 मीटर में भी ये kurti बन जाएगी। अब देखिए, मैं इससे पहले मैंने अम्ब्रेला प्लाजो बना लिया है जो मैंने ढाई मीटर में बनाया था। उसके बाद लगभग मेरा ये 2 मीटर फैब्रिक है, लेकिन इसका जो अरज है वो 60 इंच है। तो अम्ब्रेला प्लाजो कट करने के बाद इसका जो कटिंग है वो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। सो इसी में से मैं kurti बनाऊंगी। तो ये मेरी किनारे वाली साइड है। अब इसको हम यहाँ से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेंगे। तो अगर आप ढाई मीटर से बना रहे हैं तो सिंपली इसी तरह से ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड करना होगा। ये ओपन वाली साइड है, फोर लेयर है और ये वाली साइड हमारे कपड़े की फोल्डेड साइड है। इसके बाद देखिए इस वाले कॉर्नर से हम घेरे की कमर की मार्किंग करेंगे। तो कमर की मार्किंग के लिए हम अपने कमर का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच ऐड कर लेंगे। सो मैं 32 इंच के लिए बना रही हूँ तो 32 का फोर्थ हुआ 8 इंच, 1 इंच इसमें हमने प्लस किया तो 9 इंच हुआ। इसके बाद ओपन वाली साइड से जो भी लेंथ आएगी हमने इंच टेप को इस तरह से रखना है और नीचे से हमने इंच टेप को पीछे की तरफ घुमाते हुए डॉट डॉट करके मार्किंग करनी है। तो हमें ये 9 इंच की गोलाई पे चाहिए। इसके बाद इसको चेक कर लेंगे। सो यहाँ देखिए ये 9 इंच है। अब जो भी हमने डॉट करके मार्क किए थे इनको एक साथ ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद आधा से पौन इंच ऊपर की तरफ एक और मार्क करेंगे जो हमारी कटिंग का मार्क होगा। अब kurti के घेरे की लेंथ लेंगे तो इस वाले मार्क से हम अपने टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखेंगे। तो 15 इंच पर मेरा टॉप पार्ट रेडी है। इसके बाद नीचे से kurti की लेंथ चेक कर लेंगे। जितनी भी हमें kurti की रेडी लेंथ चाहिए उसमें हम डेढ़ से 2 इंच प्लस कर लेंगे। तो मैं 37 इंच पर मार्क कर रही हूँ। इसके बाद मैं लगभग डेढ़ इंच और प्लस कर लूँगी। तो ये हो गई हमारे घेरे की लेंथ। इसके बाद इंच टेप को ऊपर कॉर्नर पर रखेंगे और जहां हमने नीचे मार्क किया है इसी मार्क को हमने आगे की तरफ फॉलो करना है और आगे तक मार्क करना है। तो 34 इंच की टोटल लेंथ है अभी फ़िलहाल। इस तरह से पहले डॉट डॉट करके मार्किंग कर लेंगे। अब इन सभी मार्किंग को हमने एक साथ मैच कर लेना है, इस तरह से डार्क कर लेना है।
तो देखिए ये हमारे घेरे की लेंथ होगी जिसमें हमने डेढ़ इंच प्लस करके कट करना है इस तरह से। अब इसकी हमने कटिंग कर लेनी है तो कमर से हाफ इंच जो हमने एक्स्ट्रा लिया था वो कट कर लेंगे और नीचे भी थोड़ा सा मैंने लेंथ में और बढ़ा लिया है। अब यहाँ पर हमारा ये जो फैब्रिक बचा है इसमें से हम टॉप पार्ट और स्लीव कट करेंगे। तो किनारे वाली साइड से फैब्रिक को देखिए इस तरह से मैंने फोर फोल्ड कर लिया है। इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने लगभग ग्यारह इंच ली है, साढ़े नौ इंच पर इसका बस्ट आएगा। अब टॉप पार्ट की लेंथ जो हमने लेनी है वो सिक्सटीन इंच लेनी है, पंद्रह इंच पर ये रेडी हो जाएगा। तो अब इसको हमने सीधा करके कट कर लेना है। सो ये हमारे टॉप पार्ट की लेंथ और विड्थ इस तरह से आएगी। जितना भी हमारा बस्ट है उसी के अकॉर्डिंग इसकी चौड़ाई लेनी है और लेंथ एक इंच प्लस करके लेनी है। तो देखिए ये हमारी ओपन साइड है जहाँ पर चार लेयर है और ये वाली साइड जो है वो हमारी फोल्डेड साइड है। इसके बाद हमने यहाँ से शोल्डर का हाफ लेना है जो है सेवन इंच और मार्क कर देंगे। नेक की विड्थ तीन इंच ले रहे हैं। अब शोल्डर से हाफ इंच नीचे की तरफ कंधी डाउन करेंगे और नेक से इस वाले पॉइंट को तिरछा करके मिला देंगे। तो ये हमारी कंधी डाउन हो गई है। अब यहाँ से हम अपने आर्म होल की लेंथ लेंगे जो है सेवन इंच। तो सेवन इंच पर पहले सीधा मार्क करेंगे जहाँ पर बस्ट लाइन आएगी और इस मार्क को ऊपर सीधा मिला देंगे। अब यहाँ से हमने अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क करना है जो है साढ़े नौ इंच। इसके बाद फ्री हैंड से बैक आर्म होल की शेप देंगे और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करेंगे। अब यहाँ से हमने कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करना है जो है एट इंच और आगे की तरफ डेढ़ से दो इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे। अब इन दोनों पॉइंट को लाइन अप कर लेंगे। सो एक कटिंग का मार्क है और एक फिटिंग का। कटिंग वाले मार्क से ऊपर की तरफ हमने पौन इंच पर एक मार्क करना है जहाँ से हमने अपने टॉप पार्ट की कमर की इस तरह से गोलाई देनी है। सो मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमने अपने बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद अब हमने अपना नेक कट करना है। तो घेरे की कमर की साइड से जो फैब्रिक बचा था इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे और नेक की स्ट्रिप कट करेंगे। दोनों की फोल्ड वाली साइड एक साइड में रखेंगे। नेक की चौड़ाई मैं तीन इंच ले रही हूँ और बैक नेक की जो गहराई है वो साढ़े पाँच इंच लेकर फ्रंट नेक की लंबाई साढ़े छः इंच लेंगे। नीचे से भी तीन इंच पर मार्क करके दो बॉक्स बना लेंगे और इसमें नेक की शेप दे देंगे। सो मैं फैब्रिक पर नेक बना रही हूँ, आप इसको बुकरम पे भी बना सकते हैं और अपनी मर्ज़ी से जो भी शेप चाहें वो शेप नेक में बना सकते हैं। तो इसमें से हम बैक वाला पार्ट निकाल लेंगे नेक की स्ट्रिप कट करके। इसके बाद फ्रंट नेक की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे जो हमने साढ़े छः इंच की लेंथ ली है और आर्म होल की भी एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे। और ये नेक की स्ट्रिप है, इसकी चौड़ाई में डेढ़ से दो इंच लेकर राउंड में कट कर लूँगी इस तरह से। अब देखिए इसमें हमने आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर ली है। सो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट बनेगा जिसमें हमने नेक की भी एक्स्ट्रा कटिंग कर ली है। इसके बाद जो हमारे फिटिंग के मार्क हैं इन पर हम नॉचेस लगा लेंगे। अब देखिए नेक बनाना बिल्कुल सिंपल रहेगा। जो नेक की स्ट्रिप कट की है हमने फ्रंट और बैक की, दोनों को इस तरह से यहाँ रखना है और एक पैर की सिलाई लगाकर इसमें छोटे छोटे कट लगा देंगे। पट्टी हाफ में फोल्ड हो जाएगी और ये पट्टी अंदर की तरफ जाकर पूरी तरह से इस तरह से स्टिच हो जाएगी।
इसके बाद हमारे पास जितना भी फैब्रिक बचा था उसमें से मैंने इस तरह से स्लीव कट कर ली है। इनकी कटिंग मैं अपनी कई वीडियो में बता चुकी हूँ। तो स्लीव की जो लेंथ है वो मैंने पंद्रह इंच ली है। इसके बाद हमारा जो फ्लेयर है उसकी लेंथ मैंने साढ़े छः इंच ली है। आर्म होल की विड्थ साढ़े नौ इंच ली है और स्लीव की जो मोरी है वो मैंने साढ़े छः इंच ली है। इसके बाद हमने जो फ्लेयर कट किए हैं वो एक एक पार्ट को हमने अपनी स्लीव के साथ जॉइंट करना है। दो स्लीव हैं और दो ही हमारे फ्लेयर हैं, तो दोनों को हमने मोरी के साइड से जॉइंट कर देना होगा। दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर एक सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमारा फ्लेयर स्लीव के साथ जॉइंट हो जाएगा। अब देखिए हमने यहाँ पर फ्रंट वाला जो नेक है वो बना लिया है। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा दी है, तो काफ़ी फिनिशिंग के साथ ये फैब्रिक पट्टी वाला नेक बन जाता है। सो बैक वाले नेक को भी मैंने देखिए इसी तरह से पट्टी लगाकर स्टिच लगा ली है और छोटे छोटे कट लगा लिए हैं। इसके बाद हमने इनकी कंधी ज्वाइन करनी है, तो उसके लिए दोनों की सीधी तरफ अंदर रहेगी। बैक नेक की पट्टी को अभी हमने फोल्ड नहीं किया है, दोनों की सिलाई वाली साइड जो है वो एक तरफ रहेगी और बैक नेक की पट्टी को फ्रंट में इस तरह से लाकर हाफ में फोल्ड करेंगे और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर कंधी सिल देंगे। तो दोनों कंधियाँ हमने इसी तरह से ज्वाइन करनी है। इसके बाद देखिए अगर आप चाहें तो इसकी स्लीव लगा सकते हैं, यानी जब कंधी ज्वाइन करें उसके बाद स्लीव लगा लें एंड उसके बाद इसकी फिटिंग करें। बट कंधी ज्वाइन करने के बाद मैं पहले फिटिंग लगाऊंगी दोनों साइड से। फिटिंग लगाने के बाद हमने इसमें स्लीव लगानी है। तो जो हमने मार्किंग की थी यहाँ पर हमने नॉचेस लगाए थे, उन्हीं नॉचेस को मैच करते हुए हम मार्क कर लेंगे और इसकी फिटिंग लगा लेंगे। फिटिंग लगाने के बाद अब हमने देखिए अपनी स्लीव का जो फ्लेयर था वो जॉइंट कर दिया है और नीचे से किनारे भी क्वार्टर इंच इसको डबल फोल्ड कर दी है। अब इसकी फिटिंग लगा लेंगे। तो यहाँ से हम हाफ इंच का दबाव लेंगे, सिलाई को अच्छे से लॉक करेंगे और हमारे टॉप पार्ट का आर्म होल जितना भी है उसी का उसी के बराबर हमने स्लीव का आर्म होल रखना है। तो यहाँ भी हमने अच्छे से सिलाई को लॉक कर देना है। इसके बाद देखिए ये हमारी स्लीव बिल्कुल रेडी हो गई है। तो दोनों स्लीव को इसी तरह से रेडी करेंगे और अब हमने अपनी दोनों स्लीव टॉप पार्ट के साथ अटैच कर देनी है। सो गाइस फिटिंग लगाने के बाद ही मैं दोनों स्लीव लगाती हूँ। इस तरह से स्लीव लगा ली है। अब घेरा जॉइंट करना है तो उसके लिए पहले घेरे में हम फिटिंग लगा लेंगे। जितनी भी हमारे टॉप पार्ट की कमर है उतनी हमने घेरे की कमर रखनी है और नीचे से जो हमारे घेरे का फ्लेयर है उसको भी क्वार्टर इंच डबल फोल्ड कर देंगे। इसके बाद हम टॉप पार्ट को घेरे की कमर की साइड से इस तरह से जॉइंट करेंगे। सो, दोनों की साइड की जो फिटिंग है वो एक दूसरे के सामने रखेंगे इस तरह से। अब ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान से देखिए, जो हमारा टॉप पार्ट है वो घेरे से लगभग आधा इंच पीछे की तरफ आएगा यहाँ से। तो घेरे को हमने आधा इंच आगे की तरफ निकाल लेना है। साइड से फिटिंग जो है वो बराबर मिलाकर रखेंगे और सिलाई हमने यहाँ टॉप पार्ट पर लगानी है। तो चलिए मैं मशीन पर करके दिखा देती हूँ। पहले यहाँ जो साइड वाली फिटिंग है वो एक दूसरे के आमने सामने रखेंगे। अब सिलाई कहाँ से स्टार्ट करनी है वहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ। तो यहाँ से लगभग जो हमारी फिटिंग है वहाँ से आधा इंच छोड़ते हुए हमने सिलाई स्टार्ट करनी है।
पहले सिलाई को हम अच्छे से लॉक कर देंगे दो से तीन सिलाई लगाकर। इसके बाद देखिए जो हमारा घेरे वाला पार्ट है इसको मैंने आगे की तरफ आधा इंच निकाल दिया है और जो सिलाई है वो टॉप पार्ट पे इस तरह से आधा इंच पर है। यानी टॉप पार्ट का जो मार्जिन है वो हम आधा इंच ले रहे हैं और घेरे का जो मार्जिन है वो हम एक इंच ले रहे हैं। क्योंकि हमने घेरे में ही नेफा बनाना है इसलिए हमने घेरे का जो फैब्रिक है वो आधा इंच आगे की तरफ निकाल दिया है। अब यहाँ पर हम दूसरी साइड फिटिंग वाली जगह पर आ गए हैं, तो इनको भी एक दूसरे के सामने ही रखना है इस तरह से। अब यहाँ सिलाई लाकर कहाँ ख़त्म करनी है वो देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ हमने आधा इंच पहले ही ख़त्म कर देनी है और यहाँ पर सिलाई को अच्छे से लॉक कर देंगे। अब इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी सिलाई को स्टार्ट करेंगे। तो फिटिंग से आधा इंच के बाद हमने सिलाई को स्टार्ट करना होगा, यहाँ से आधा इंच छोड़ते हुए। तो पहले सिलाई को अच्छे से लॉक कर लेंगे दो से तीन सिलाई लगाकर। इसके बाद आगे बिल्कुल इसी तरह से कंटिन्यू करना है और जब हम इसका एंड करेंगे तो वहाँ भी हमने इसी तरह से थोड़ा सा गैप छोड़ देना है। तो लगभग पौन इंच के अराउंड हमने यहाँ पर फैब्रिक छोड़ना है, यानी यहाँ पर हमने सिलाई नहीं करनी है। जहाँ हमारी साइड की फिटिंग होगी वहीं से हमारी डोरी इंसर्ट होगी, तो उतना हमने जगह खोल के रखनी है। अब देखिए यहाँ हमने इसको एंड कर देना है। अब ये वाली जो साइड है ये दूसरी साइड में फिटिंग आ गई है, तो यहाँ पर हमने आधा इंच जिस तरह से इधर छोड़ा था फिटिंग के बाद इसी तरह से हम यहाँ पर छोड़ देंगे। तो इस वाले फैब्रिक को हमने यहाँ इस तरह से रखना है, दो से तीन सिलाई लगाकर पक्का करके निकाल देना है। सो इस तरह से ये जो हमने साइड की फिटिंग है वो लगाई है। और जहाँ हमारी साइड की फिटिंग होती है वहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा हमने छोड़ा है, लगभग एक इंच आप मान सकते हैं, इतना हमने इसको नहीं सिला है। इसके बाद अब हमने अंदर की तरफ इसका नेफा कैसे फोल्ड करना है वो देख लेते हैं। तो उल्टी तरफ से हमने सिलाई करनी होगी। अब ये मार्जिन वाला जो कपड़ा है टॉप पार्ट का, इसको हमने इस तरह से तिकोना शेप में फोल्ड करना होगा। और जो एक इंच हमारा घेरे वाला कपड़ा है इसको हमने ऊपर की तरफ यानी टॉप पार्ट की तरफ सिलाई करनी है। एंड जिसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है वो हम क्वार्टर इंच करेंगे। अब नेफे की जो चौड़ाई है वो एक से पौन इंच के अराउंड आएगी इस तरह से। और नेफा बनाते हुए हमारे टॉप पार्ट का जो फैब्रिक है उसमें कोई झोल नहीं आना चाहिए। तो हाथों से हम सेट करेंगे टॉप पार्ट के फैब्रिक को और थोड़ा थोड़ा नेफा बनाकर हमने किनारे पर सिलाई करनी होगी। इसके बाद देखिए हम दूसरी साइड पर आ गए हैं जहां हमारा टॉप पार्ट का ये डेढ़ इंच का मार्जिन है, इसको भी हमने तिकोना शेप में इस तरह से फोल्ड करना होगा और यहाँ भी बिल्कुल इसी तरह से हम नेफा बनाएंगे। सो बस आगे भी हमने इसी तरह से कंटिन्यू रखना है और पूरा नेफा बनाते हुए बस हम एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, जो टॉप पार्ट का फैब्रिक है सीधी तरफ उसमें कोई झोल या सिलवट नहीं आनी चाहिए। तो अब ये जो नेफा वाली सिलाई है ये पूरी गोलाई में होगी, यहाँ हमने कहीं भी मशीन को नहीं निकालना है। जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे वहीं लाकर इसको दूसरी तरफ एंड कर देंगे। सो गाइज़, वीडियो में कोई ऐसी बात जो आपको समझ नहीं आई है या मैं आपको अच्छे से नहीं समझा पाई हूँ, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो देखिए अब ये दूसरी वाली साइड आ गई है जहाँ से हमने नेफा बनाना स्टार्ट किया था। यहाँ लाकर इसको एंड करेंगे और अब इसको निकाल लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही आसानी के साथ हमने अलग से कोई भी पट्टी यूज़ नहीं की है और इसी में हमने जो हमारा घेरे वाला फैब्रिक था हमने नेफा फोल्ड कर लिया है। अब ये हमारी फ्रंट वाली साइड है, साइड से ही देख सकते हैं इतना पार्ट हमारा ओपन है जहाँ से हमारी डोरी इंसर्ट होगी। अब देखिए डोरी बनाने के लिए हम एक इंच चौड़ी पट्टी कट करेंगे और लंबाई कम से कम हम इसकी 40 इंच ले लेंगे। तो दोनों डोरियों को हमने इस तरह से थोड़ा सा मोटा तैयार कर लेना है। इसके बाद हमने किसी भी सेफ्टी पिन की हेल्प से इस डोरी को इसके अंदर इंसर्ट करना होगा। तो जहाँ से हमने जगह खोली है इसको यहाँ से इंसर्ट करेंगे और ये बहुत ही आसानी के साथ दूसरी साइड में डोरी निकल जाएगी। सो इस तरह से आपने देखा जो हमने नेफा बनाया टॉप पार्ट में उसमें कोई भी सिलवट झोल या चुन्नट नहीं है, बिल्कुल सीधा नेफा है। तो दोनों डोरियों को हमने इसी तरह से डाल लेना है फ्रंट और बैक में। इसके बाद जो हमारी डोरी के सिरे हैं तो चारों सिरों में हम यहाँ पर टाजल्स लगा लेंगे और टाजल्स लगाने के बाद हमारी kurti बिल्कुल रेडी हो गई है, ये आप देख सकते हैं। सो गाइज़ 37 इंच की लेंथ पर हमारी ये kurti रेडी हुई है और इसके साथ जो मैंने ये अम्ब्रेला प्लाजो बनाया है इसको मैंने ढाई मीटर फैब्रिक से बनाया है क्योंकि मेरे फैब्रिक का अरज ज़्यादा था इसलिए ढाई मीटर लगा है और इसमें कोई भी जॉइंट नहीं आया है। अगर आपका अम्ब्रेला प्लाजो परफेक्ट नहीं बनता तो आप इस प्लाजो की वीडियो ज़रूर देखें, उसका वीडियो मैं अपने दूसरे चैनल पर पोस्ट कर चुकी हूँ। लिंक आपको यहाँ इस एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, तो इसको टच करके आप अम्ब्रेला प्लाजो की वीडियो देख सकते हैं।